इस चुनाव की अधिसूचना के बाद चौथा कार्यक्रम, चौथा चरण क्या है? चौथा कदम, निर्वाचन कार्यक्रम की घोषणा। अर्थात चुनाव आयोग मतदान की स्थिति तय करेगा, मतदान की तिथि संबंधी सारे कार्यक्रम की घोषणा कर देगा, जिसमें नामांकन पत्र भरने की अंतिम तिथि, नामांकन पत्रों के की जाँच और उसके बाद नाम वापस लाने की अंतिम तिथि, मतदान की तारीख, मतगणना की विधि और तारीख, ये सब उल्लिखित रहेगा। इस प्रकार निर्वाचन कार्यक्रम की घोषणा होती है, जिसका मैंने पूर्व में भी विस्तार से आपको वर्णन किया है। इसके बाद ही उम्मीदवार जो है वह विभिन्न राजनीतिक दल और शासन, ये सभी औपचारिक तरीके से चुनाव की तैयारी में जुड़ जाते हैं। राजनीतिक दल कैसे जुटते हैं चुनाव की तैयारी में? वे अपने दलों की उम्मीदवारों की घोषणा करते हैं। कितने उम्मीदवारों की घोषणा? अधिकतम 543 उम्मीदवार, क्योंकि हर क्षेत्र से एक ही उम्मीदवार एक दल घोषित कर सकता है, तो कुल 543 क्षेत्र हैं, तो 543 अधिकतम। लेकिन बहुत बार ऐसा देखा गया है कि कोई भी दल सभी क्षेत्रों में अपने उम्मीदवार घोषित नहीं करता, कई कारणों से, जिसमें एक मुख्य कारण होता है कि उसे लगता है कि इस क्षेत्र में उसकी, उस दल की कोई पहुँच पकड़ नहीं है, तो क्षेत्रों के उम्मीदवारों की घोषणा से राजनीतिक दल अपना चुनाव में जुड़ जाते हैं। शासन कैसे जुट जाता है? शासन जो कर्मचारी हैं, चुनाव संबंधित कर्मचारी, उनकी ट्रेनिंग देने के लिए, उनको चुनाव आयोग के मातहत लाने के आदेश के साथ ही वो भी चुनाव के कार्यों में जुट जाता है, आदि आदि। तो इस प्रकार औपचारिक तरीके से चुनाव की तैयारी प्रारंभ होती है निर्वाचन कार्यक्रम की घोषणा के साथ। एक बहुत महत्वपूर्ण बात होती है इसमें, जैसे ही निर्वाचन कार्यक्रम की घोषणा होती है, उस दिन से, उस क्षण से ये अपेक्षा की जाती है कि कोई भी सरकार किसी भी तरह की नई योजनाएँ, नई घोषणाएँ, ऐसी घोषणाएँ जो जनता को आकर्षित करती हों, ऐसी नहीं करेगी।
जिस क्षण निर्वाचन कार्यक्रम की घोषणा होती है और इन तिथियों की घोषणा होती है, उसी क्षण से किसी भी तरह की जनहितकारी घोषणाओं से सरकार को दूर रहना होगा। घोषणाओं से ही नहीं, बल्कि जनहितकारी कार्यों से। यहाँ तक कि किसी तरह का उद्घाटन करना, किसी तरह का शिलान्यास करना और किसी अन्य मंच पर जाकर सरकार का गुणगान करना, ये भी वर्जित हो जाता है। आखिर ये क्यों? यदि ऐसा नहीं होगा तो सरकार में जो दल है, सत्ता में जो दल है, उसे इस बात का फ़ायदा रहेगा कि वह जनता को अभी भी लुभावने सपने दिखा रही है। जनता को अभी भी मोहित करने के लिए योजनाएँ बता रही है, शिलान्यास कर रही है, उद्घाटन कर रही है। तो विरोधी जो दल हैं उनको तो नुकसान होगा, क्योंकि उनके वो सर, वो सरकार में तो है नहीं, विरोध में है, विरोधी पक्ष में बैठते हैं। तो वो किस चीज़ का उद्घाटन करेंगे, क्या शिलान्यास करेंगे, क्या योजनाएँ बनेंगे आदि आदि। तो इसलिए यहाँ पर भी लेवल प्लेइंग फील्ड, दोनों पक्षों को समान मैदान मिले, समान सुविधाएँ या समान दिक्कतें दोनों पक्षों के लिए समान हो, ये सुनिश्चित करने के लिए ये प्रावधान किया गया है कि जिस दिन से तारीखें घोषित करती हैं, होती हैं, उस दिन से सरकार एक तरीके से पीछे हट जाती है और केवल रोज के कार्य, रोजमर्रा के कार्यक्रम कार्य करती है बस। ये लेवल प्लेइंग फील्ड की जरूरत क्यों है, ये तो मैंने बता दिया। और सरलता से समझने के लिए आप देखिए क्रिकेट का मैदान, क्रिकेट का पिच होता है, वो पिच में बैट्समैन जो है या बॉलर भी जो हैं, वो एक ही एंड से बॉलिंग या बैटिंग नहीं करते। एक ओवर इस एंड से बैटिंग, एक ओवर इस एंड से बॉलिंग बैटिंग, एक ओवर इस एंड से बॉलिंग, एक ओवर उस एंड से बॉलिंग। पहली बात, ऐसा करके सुनिश्चित करते हैं कि दोनों तरफ का जो विकेट के आसपास का हिस्सा है उसका फायदा और नुकसान दोनों ही पक्षों को समान रूप से हो, दोनों ही दलों को। यदि उस साइड का विकेट अच्छा है तो दोनों पक्षों को मिल जाएगा उसका फायदा, बुरा है तो उसका नुकसान, खामियाजा दोनों टीमों को होगा। उसी प्रकार दूसरा कारण, सूरज की किरणें भी प्रभावित करती हैं बॉल देखने की दृष्टि को, हवा का रुख भी प्रभावित करता है बॉल के स्विंग को।
ऐसी स्थिति में जब तेज हवा चल रही होती है मॉर्निंग आवर्स में, उस समय एक ही साइड से यदि बैटिंग बॉलिंग करेंगे तो वो स्विंग प्रभावित होगा। हो सकता है वो सतत रूप से बॉलर के पक्ष में रहे स्विंग या विपक्ष में रहे, उसके लिए उचित ना रहे। कुल मिलाकर कहने का उद्देश्य ये कि क्रिकेट में भी इसीलिए समानता रहे, इसीलिए बदलाव का प्रावधान है। फुटबॉल या हॉकी में भी आप देखिए, कबड्डी में भी देखिए, हाफ टाइम के बाद टीमों का जो मैदान है वो बदल दिया जाता है। पहले फुटबॉल टीम इस गोल पक्ष में थी, हाफ टाइम के बाद वो इधर से खेलती है। हॉकी में भी है, सभी खेलों में है, बैडमिंटन में भी है, लेवल प्लेइंग फील्ड। इतना समझाने के बाद अब आप समझ गए होंगे कि सरकार को चुनाव तिथि की घोषणा के बाद एक तरीके से बैकफुट में आ जाना पड़ता है। वह केवल रोजमर्रा के कार्य करती है, बाकी कोई घोषणाएं, योजनाएं ऐसा नहीं। हाँ, पहले से कुछ योजनाएँ चल रही हों, वो संपन्न हो जाती हैं, वो पूरी हो जाती हैं, तो उन वो प्रोजेक्ट चालू हो जाएगा बिना उद्घाटन के, बिना किसी सरकारी मंत्री या अधिकारी के आए वो प्रोजेक्ट चालू हो जाएगा, लेकिन उद्घाटन नहीं किया जा सकता, जनता जनार्दन को लाकर भीड़ इकट्ठी नहीं की जा सकती, आदि आदि। अगला है बिंदु, जैसा मैंने बताया, उम्मीदवारों का चयन। चुनाव में राजनीतिक दल अपने अपने उम्मीदवार घोषित करते हैं, उनके नाम की घोषणा करते हैं और इसके अलावा निर्दलीय भी चुनाव लड़ते हैं। मैंने पूर्व में बताया कि निर्दलीय क्यों चुनाव लड़ते हैं और कब लड़ते हैं। कल्पना करिए, अमिताभ बच्चन को किसी भी दल ने चुनाव के लिए उम्मीदवार नहीं घोषित किया। यद्यपि अमिताभ बच्चन इच्छुक थे कि वे चुनाव में खड़े हों, लेकिन किसी भी दल ने उन्हें आमंत्रित नहीं किया, चाहे कारण कुछ भी रहे हों। और यह अमिताभ बच्चन स्वयं किसी भी दल से खुश नहीं थे, लेकिन लोकसभा में जाना चाहते हैं। ऐसी स्थिति में क्या होगा? ऐसी स्थिति में वे स्वतंत्र खड़े हो सकते हैं और स्वतंत्र खड़े होकर बिना किसी दल की मदद के खड़े होकर भी हो सकता है वे चुनाव जीत जाएँ, क्योंकि जनता जो है वो शायद इन दलों के उम्मीदवारों से ज़्यादा अमिताभ बच्चन की क्षमता पर विश्वास करेगी और इसलिए उन्हें अपना प्रतिनिधि चुनेगी। तो इसलिए निर्दलीय भी सामने रहते हैं। निर्दलीय के रूप में आज वर्तमान में चुनाव में अच्छी संख्या में लोग खड़े हो रहे हैं और ये जहाँ एक और अच्छी बात है, वहीं दूसरी ओर इसकी अपनी कठिनाइयाँ भी, समस्याएँ भी खड़ी हो रही हैं, जिसका जिक्र हम आगे करेंगे। पर अभी ये समझ लीजिए कि उम्मीदवारों के चयन की प्रक्रिया शुरू होती और उम्मीदवारों का चयन कैसे होता है।
जो लोकसभा के लिए योग्यता रखता हो, उसे दल उम्मीदवार बनाता है और जब उम्मीदवार की घोषणा करता है तो एक दल एक ही को उम्मीदवार बनाता है, उसे उम्मीदवारी का एक पत्र देता है। उस पत्र के आधार पर उम्मीदवार जिला मुख्य जिला निर्वाचन अधिकारी के कार्यालय में जाकर वहाँ पे एक फॉर्मेलिटी पूरी करता है, जिसमें उसे फॉर्म भरना होता है, सत्यापन करने होते हैं, बहुत से डॉक्यूमेंट जमा करने होते हैं, आय व्यय, अपनी इनकम और खर्च का विस्तार से ब्यौरा देना होता है और साथ ही कुछ आपराधिक बैकग्राउंड यदि है, सजा याफ्ता यदि रहा हो, केस चल रहा हो, तो उसकी सब बातों को लिखित में देते हुए वह जिला कार्यालय में जमा करता है, मुख्य जिला निर्वाचन अधिकारी के पास। और ऐसे ही सभी उम्मीदवार करते हैं। अलग अलग समय में अंतिम दिन आने के पहले तक जमा करना होता। तो एक प्रक्रिया ये हो गई। अब इसके बाद अगली प्रक्रिया जो चुनाव आयोग करता है वह है मतदान अधिकारी और कर्मचारियों की नियुक्ति। मतदान अधिकारी कौन होगा? जिला निर्वाचन अधिकारी तो सामान्यतया कलेक्टर होते हैं, जैसा मैंने पहले बताया, पदेन रूप से एक तरीके से ऑटोमेटिकली कलेक्टर को ही जिला निर्वाचन अधिकारी बनाया, पर मतदान अधिकारी जो 400-500 मतदान केंद्र बनेंगे वहां कौन-कौन रहेगा, क्यों रहेगा, नामों का चयन कौन करेगा, उन्हें आदेश कौन देगा, लिखित में आदेश देना जरूरी है, आदि आदि, उन्हें ट्रेनिंग कौन देगा, ये सब काम जो है वह चुनाव आयोग करता है। निर्वाचन आयोग को निर्वाचन कार्य हेतु केंद्र और राज्य कर्मचारियों और अधिकारियों उपलब्ध कराए जाते हैं। समस्त कर्मचारी निर्वाचन आयोग का आदेश का पालन करते हुए संपूर्ण चुनावी प्रक्रिया का प्रबंधन करते हैं। नामांकन चुनाव अधिकारी के पास दिया जाता है, अर्थात अपने उम्मीदवारी का पर्चा, उसे नामांकन फॉर्म कहते हैं। तो ये अगली प्रक्रिया होती है। निर्वाचन आयोग प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र में एक निर्वाचन आयुक्त या निर्वाचन अधिकारी, जिसे बोलेंगे अंग्रेजी में रिटर्निंग ऑफिसर बोलते हैं, वो रिटर्निंग ऑफिसर नियुक्त करता है और उम्मीदवार द्वारा स्वयं या अपने एजेंट के माध्यम से निर्वाचन अधिकारी के सामने वह अपना नामांकन पत्र, जिसका मैं जिक्र कर चुका हूं, वो प्रस्तुत करता है। और प्रत्येक उम्मीदवार सोलहवें संविधान संशोधन के तहत, जो उन्नीस में हुआ था, सोलहवां संशोधन, उसमें शपथ भी देता है कि संविधान के प्रति निष्ठावान रहूंगा, भारत की अखंडता और प्रभुता के प्रति लॉयल रहूँगा। ऐसी शपथ पत्र भी देता है, अपना आधिकारिक विवरण देता है, सारा ब्यौरा देता है। उसमें उस व्यक्ति का पूरा इतिहास उसे भरना होता है और उसकी सच्चाई पर भी शपथ देनी पड़ती है। इस प्रकार वो नामांकन फॉर्म वहाँ जमा कर देता है। किसको? रिटर्निंग ऑफिसर को, जिसे हिंदी में कहते हैं निर्वाचन अधिकारी। इसके साथ ही अगली प्रक्रिया है वो जमानत की राशि। उम्मीदवार जब नामांकन पत्र अपना दाखिल करता है, जमा करता है, तो साथ ही एक निश्चित धनराशि भी सिक्योरिटी डिपॉजिट के रूप में देता है। सिक्योरिटी डिपॉजिट, जमानत। यदि प्रत्याशी निर्वाचित नहीं होता, प्रत्याशी हार जाता है और उसे जो मिनिमम जो मत प्राप्त होने चाहिए वो नहीं पाता, तो ये जो जमानत की राशि है वो जब्त हो जाती है। तो मिनिमम कितने मत उसे मिलने चाहिए, उसके लिए नियम है कि जितने लोगों ने मतदान किया उसका एक बटा छह, मतदान करने वालों का एक बटा छह मत यदि किसी उम्मीदवार को नहीं मिलता है तो उसकी जमानत की राशि भी जब्त हो जाती है, उसे वापस नहीं होती। दूसरा, यदि वो निश्चित सब तारीख के पहले अपना नाम वापस ले लेता है, जैसा मैंने पूर्व में बताया, किसी कारण से कई बार लोग अपना नाम वापस लेते हैं जिसकी एक निश्चित तारीख होती है, तो ऐसी स्थिति में जमानत की राशि भी उसे वापस दे देते हैं। और यदि उम्मीदवार जो जीतता है या जो एक बटा छः से ज़्यादा पाता है, उनको भी उनकी सबकी राशि वापस कर दी जाती है चुनाव के बाद। पर जिसे एक बटा छः मतों से कम मत मिला है उसे उसकी जमानत जब्त। और ये बड़ी शर्मिंदगी की बात होती है। जमानत जब्त होना किसी एक उम्मीदवार के लिए बड़ी शर्मिंदगी की बात। अगला कदम जो उठाया जाता है चुनाव आयोग द्वारा वह है, जैसा मैंने बताया, नामांकन की तिथि, अंतिम तिथि के पहले आवेदन। उसके बाद अगला कदम होता है नामांकन पत्रों की जांच, उसकी भी एक तारीख होती है। और इसके बाद वापस लेना, नाम वापस लेना, उसकी भी एक तारीख होती है। तो जो संबंधित चुनाव अधिकारी हैं वे लोग नामांकन पत्रों की जांच करते हैं और इसके लिए अंतिम तारीख के तुरंत बाद ये प्रक्रिया शुरू हो जाती है। काहे कि अंतिम तारीख के नामांकन पत्र जमा करने की अंतिम तारीख के तुरंत बाद।
जिन उम्मीदवारों के नामांकन वैध हुए, सारी जानकारियाँ उचित और सही पाई गई, उनको प्रत्याशी घोषित। और जिनके में कुछ जानकारियाँ गलत निकली, सच्चाई से परे निकली, और ये साबित हो गया कि यह सच्चाई से परे है तो उनकी उम्मीदवारी अवैध घोषित कर दी जाएगी। और ऐसी स्थिति में वह प्रत्याशी नहीं रहेगा। साथ ही कोई उम्मीदवार यदि अपना नाम वापस लेता है तो इस कार्य के लिए निर्धारित तिथि होती है, उस तिथि के पहले वो नाम वापस ले ले। तो ये हुआ नामांकन पत्रों की जाँच और नाम वापस लेने की व्यवस्था, नौवां बिंदु। चुनाव संबंधी कार्यक्रम के संबंध में अगला जो सोपान है, अगला कदम, अगला चरण जो चुनाव आयोग लेता है, वह चुनाव चिन्ह संबंधी, अर्थात चुनाव चिन्हों का आवंटन। मैंने इसके बारे में पूर्व में आपको बताया कि उम्मीदवारों को चुनाव चिन्ह दिया जाता है चुनाव आयोग द्वारा, और एक बार किसी को चुनाव चिन्ह दे दिया तो दलों के चुनाव चिन्ह सामान्यतः वही रहते हैं, अर्थात स्थायी रहते हैं। उदाहरण के लिए भारतीय जनता पार्टी का जो कमल चुनाव चिन्ह है, खिलता कमल, वह उसका परमानेंट चुनाव चिन्ह है। ऐसे कांग्रेस का चुनाव चिन्ह भी स्थायी है और बहुत से दलों के चुनाव चिन्ह स्थायी हैं। आप चुनाव चिन्ह देखकर समझ जाएँगे कि ये किस दल के बारे में बात हो रही है। चुनाव चिन्ह की महत्ता क्या है, क्यों चुनाव चिन्ह? चुनाव चिन्ह इसलिए कि उस चुनाव चिन्ह किसी दल के लिए होता है, वो उसकी आइडेंटिटी है। आप कमल देखकर समझ जाएँगे कि ये भारतीय जनता पार्टी के संबंधित मामला है, बात है या इश्यू है। अन्यथा उम्मीदवार का नाम लंबा लिखना हर जगह और हर जगह चुनाव चिन्ह के बदले दल के बारे में लिखना, ये काम को कठिन बना देता है। इसलिए चुनाव चिन्ह बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। स्वतंत्र उम्मीदवारों को भी चुनाव चिन्ह अलॉट किया जाता है, ये सुनिश्चित करते हुए कि स्वतंत्र उम्मीदवारों को दिए गए चुनाव चिन्ह किसी अन्य उम्मीदवारों को या दलों को न दिए गए हों। एक चुनाव चिन्ह एक को ही दिया जा सकता है, चाहे वो दल हो चाहे व्यक्ति हो, स्वतंत्र व्यक्ति हो जो निर्दलीय के रूप में खड़ा हो।
चुनाव चिन्हों के आवंटन के बाद अब आता है चुनाव अभियान। नामांकन हो गया, नाम वापस हो गए, अब बचे हुए जो जो इनके नामांकन वैध पाए गए, वे लोग अब चुनाव अभियान में भिड़ जाते हैं, अर्थात जनता तक पहुंचकर उन्हें अपनी ओर आकर्षित करने का प्रयास करते हैं। आकर्षित करने के तरीके क्या? रैली, भाषण, pamphlet, social media, television, print media, newspaper आदि आदि, या डोर टू डोर कैंपेन, दरवाजे दरवाजे जाकर संपर्क करना। चुनाव अभियान के संबंध में तत्कालीन राष्ट्रपति ने 19 जनवरी बानबे को एक अध्यादेश जारी करके चुनाव प्रचार की अधिकतम सीमा 14 दिन कर दी थी। चुनाव प्रचार की सीमा कितने दिन चुनाव प्रचार होगा? 14 दिन। ये ये किस लिए किया गया? अन्यथा चुनाव प्रचार महीनों चलता था, बहुत खर्च हो रहा था। खर्च को रोकने और चुनाव प्रचार में लगे रहने के कारण अन्य चीज़ों के प्रभावित होने के परिणाम स्वरूप ये आवश्यक हो गया कि चुनाव प्रचार की सीमा तय की जाए, और जहां उसकी समय सीमा भी तय है कि रात इतने बजे तक चुनाव प्रचार समाप्त होना चाहिए, जो क्षेत्र अनुसार अलग-अलग है, वहीं चौदह दिन अधिकतम दिया गया है, चाहे वो लोकसभा का चुनाव हो या राज्यसभा का। इस अवधि में चुनाव अभियान के तहत उम्मीदवार और उसके दल अधिक से अधिक मतदाताओं से संपर्क करने और उनका समर्थन पाने के लिए कोशिश करते हैं। संपर्क स्थापित करते हुए और समर्थन पाने के लिए बहुत सारी चीज़ें की जाती हैं संपर्क के जरिए, और उसमें क्या किया जाता है? लुभावने सपनों की बात की जाती है, उसके अपने अचीवमेंट्स की बात की जाती है, सफलताओं की बात, उसके द्वारा किए गए कार्यों की बात की जाती है और विरोधियों की आलोचना की जाती है। जो मुद्दे रहते हैं वो सामान्यतया विकास के और क्षेत्र की जनता से जुड़े हुए मुद्दे होते हैं। समर्थन पाने के लिए, जनता को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए ये जो राजनीतिक दल हैं ये चुनावी घोषणा पत्र जारी करते हैं। घोषणा पत्र आप देखिए, कुछ दलों के घोषणा पत्र की इमेज यहाँ है, अभियान के कुछ चित्र भी यहाँ दिख रहे हैं आपको।
घोषणा पत्र के माध्यम से राजनीतिक दल अपने राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक और विदेश नीति पे उनकी क्या सोच है, उनके क्या कार्यक्रम है, भावी कार्यक्रम, क्या इरादे हैं, उनकी अपनी नीति क्या है, ये स्पष्ट करते हैं। तो घोषणा पत्र एक तरीके से बहुत महत्वपूर्ण पुस्तिका हो जाती है। आ, मतदाताओं को ये समझने के लिए कि ये राजनीतिक दल की सोच क्या है, इसकी योजनाएँ क्या हैं, आदि आदि। जो मान्यता प्राप्त दल हैं जिनका मैंने पूर्व में ज़िक्र किया, उन्हें मान्यता प्राप्त दलों को आकाशवाणी और दूरदर्शन में निश्चित समय भी दिया जाता है, क्रमवार। सभी मान्यता प्राप्त दलों को। वही लेवल प्लेइंग फ़ील्ड की बात है, सभी को समान समय दिया जाता है ताकि वो मतदाताओं को अपनी नीति बता सकें, मतदाताओं तक अपनी बात पहुँचा सकें, मतदाताओं से अपील कर सकें, आदि आदि। राजनीतिक दल और उम्मीदवार मतदाताओं को प्रभावित करने के लिए न जाने कितने हथकंडे अपनाते हैं। इसमें से कुछ गैर अनुचित भी हैं, गैर उचित भी हैं, यानी अनुचित हैं। और जो पर्यवेक्षक रहते हैं, चुनावी पर्यवेक्षक जिनका मैंने ज़िक्र किया, वो इन्हीं पर नज़र रखे रहते हैं। प्रभावित करने के लिए बहुत सारे प्रयोग करते हैं ये लोग, जिसमें सबसे ज़्यादा है घर घर जाके संपर्क करना, मतदाताओं के नाम अपील जारी करना, रिक्शा, मोबाइल, रिक्शा, टांगा, बस, कार आदि में विज्ञापन करना, माइक से अपनी बात जनता तक पहुंचाना, जुलूस और रैलियाँ निकालना, आम सभाओं का आयोजन, दीवारों पर नारे, पोस्टर, हैंडबिल, न जाने क्या क्या, इंटरनेट, एसएमएस आदि आदि। वैसे वर्तमान में आपने दीवालों पर चुनावी दलों के द्वारा लिखे जाने का जो जो पुरानी प्रथा थी वो आपने देखी होगी, लगभग गायब हो गई है। पूर्व में चुनाव के समय शहर की हर दीवार, मकानों की दीवारें चुनावी नारों से पटी होती थी। परिणाम शहर बहुत बदरंगा हो जाता था। चुनाव के दौरान पूरे शहर में होर्डिंग्स और दुनिया भर के विज्ञापनों से शहर को भर दिया जाता था, जिसका शहर के की सफ़ाई पर लेकर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता था।
टी एन शेषन ने चुनाव संबंधी जो शक्तियाँ चुनाव आयोग को दी हैं, उसका पूरा उपयोग करते हुए इन सबको प्रतिबंधित कर दिया और सुनिश्चित किया कि इस तरह के काम ना हो और पर्यवेक्षकों द्वारा इन पे पैनी नज़र रखी गई कि दीवारों पर यदि लिखा जा रहा है तो मात्र ये लिखना ही गलत नहीं, बल्कि दीवारों पर लिखे जा रहे कंटेंट के लिए जो कीमत दी गई है, वो बिल में उसको जोड़ा गया है कि नहीं? क्योंकि यदि बिल में उसके खर्चे को नहीं जोड़ा पाया गया तो ऐसी स्थिति में वह प्रत्याशी अवैध माना जाएगा, उसका चुनाव ही अवैध हो सकता है। तो इसलिए स्थितियों पर नियंत्रण रखना, प्रचार के माध्यमों पर नियंत्रण रखना अब उम्मीदवारों के लिए बहुत ज़रूरी हो गया है। वास्तव में चुनाव के लिए नए नए साधन आ रहे हैं आजकल और उनका उपयोग भरसक किया जा रहा है, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक, ये सब। तो बदलते समय के साथ साथ चुनाव प्रचार के ज़रिए भी बदल रहे हैं और चुनाव आयोग इसके मद्देनज़र सुधार भी कर रहा है अपने अपने चुनावी प्रक्रिया में सुधार लाते हुए वह अपने को अपडेट कर, करता रहता है। अंत में मैंने ये बात बताई थी आपको कि 48 घंटे पहले चुनाव प्रचार बंद हो जाना चाहिए और इसके कारण भी बताए थे।